आज की एक और बड़ी खबर यह है कि यूक्रेन ने यूक्रेन में इंटरनेशनल सैन्य टुकड़ी ने भी मोर्चा संभाल लिया है। ये इंटरनेशनल लेजन की पहली तस्वीर है। यूक्रेन की मीडिया में दावा किया गया कि अब वहां दूसरे देशों के वॉलंटियर्स भी लड़ाई में शामिल हो चुके हैं। इसमें ब्रिटेन, अमेरिका, स्वीडन, लिथुआनिया और मैक्सिको जैसे देशों के सैनिक शामिल हैं। ये सभी ट्रेंड मर्सनरीज हैं बताए जा रहे हैं। हालांकि the Kyiv independent की ओर से दावा किया गया है इनमें भारत के भी वॉलंटियर्स हैं, लेकिन ऐसी किसी भी खबर की पुष्टि भारतीय विदेश मंत्रालय ने नहीं की है।
जो जानकारी मेरे पास है पवन, उसमें बिल्कुल क्लियर बताया गया है कि जो एक नेवल ऑफिसर थे कमांडर लेवल, उन्होंने इक्यावन साल उनकी उम्र है और 21 साल की सर्विस उनकी पूरी हुई है। उन्होंने यूक्रेनियन एम्बेसी को ये चिट्ठी लिखी थी कि उसमें बोला था कि वो यूक्रेनियन फोर्स के साथ मिलकर रशिया के खिलाफ इस लड़ाई में जाना चाहते हैं। यहाँ तक कि जानकारी इस बात की भी आई कि उसके अलावा दो और लोग हैं, यानी कुल मिला के दो की संख्या में लोग हैं जिन्होंने अप्रोच किया है। अब इस तस्वीर जो रिलीज की है उस तस्वीर के अंदर वो इंडियन मौजूद है या नहीं, क्योंकि सभी जो है मिडिल एज के दिखाई दे रहे हैं, इसमें वो कौन है मुझे इसका इसकी ऑफिशियल जानकारी अभी तक नहीं है। लेकिन हाँ, ऑफिशियल चैनल से हमें ये बात पता लगी है कि दो लोगों ने जो इंडियंस हैं उन्होंने इस बात को कहा था। लेकिन स्ट्रैटेजिक इंपॉर्टेंस का देखिए, दरअसल इंडिया का नाम मेंशन करके ये बताना चाहते हैं और उसके अलावा बाकी देशों का कि इस समय सपोर्ट जो है वो हर जगह से उनको मिल रहा है। और ज़ेलेंस्की एक बार फिर से अपना ईजी और एस्केप रूट ढूंढ रहे हैं। और जो आप तस्वीरें देख रहे हैं उसके साथ साथ जो उनके वीडियोस हैं वो दरअसल हम लोगों के लिए नहीं है या इंटरनेशनल लोगों के लिए नहीं है, फॉरेन अफेयर्स के लिए नहीं है, वो वहां के स्थानीय लोगों के ऊपर है जो कि वो बता रहे हैं कि मैं जो ये लड़ाई है एक बहुत ही ऊपर हौसले के साथ लड़ा हूं और उस हौसले के साथ अब वो हौसला पस्त होता हुआ दिखाई दे रहा है, इसलिए एस्केप रूट की तरफ वो आगे बढ़ रहे हैं।
लेकिन लेकिन पस्त तो हो ही रहा है साथ में। लेकिन जनरल कोचर एक बात बताइए कि जो तस्वीरें हम देख रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ दावा किया गया है कि जो आप सामने तीन तस्वीरें देख रहे हैं, मतलब सामने के जो तीन लोग हैं उसमें से एक जो लड़का बताया जा रहा है कि वो साउथ इंडिया का है और उसके बारे में छपा भी आज सारे मेन हमारे भारत के सभी न्यूज़पेपर्स में आया, ये तस्वीर भी छपी है, उसमें क्लेम किया जा रहा है कि जो आप देख रहे हैं अपने दाईं तरफ जो पहला लड़का दिख रहा है, बताया जा रहा है कि साउथ से आता है, उसकी ख्वाहिश थी कि वो आर्मी ज्वाइन करे लेकिन नहीं कर पाया, लेकिन जब उसको मौका मिला तो वो लड़ाई करने के लिए रूस के खिलाफ यूक्रेन पहुंच गया है। लेकिन इस तरह की जो तस्वीर आती है तो ये कहीं ना कहीं एक तरह से रोग मिलिशिया तो तैयार नहीं हो रहा है कि जब शांति की वार्ता की बात आ जाएगी तब ये बोलेंगे नहीं हमें तो शांति नहीं चाहिए, हम तो लड़ाई करना चाह रहे हैं, ये तो उल्टा पड़ जाएगा।
देखिए देखिए इसके दो नज़रिए हैं। पहला जो नज़रिया यह है कि ये जो तस्वीर है इसकी ऑथेंटिसिटी आप बता पाएंगे, फोटोशॉप है या नहीं है, और ये ओरिजिनल है।
बिल्कुल।
और लड़ाई में ऐसे साइकोलॉजिकल वॉरफेयर के ज़रिए हर एक फोर्स इस्तेमाल करता है। तो पहला जो इसका नज़रिया है कि एक साइकोलॉजिकल वॉरफेयर का ये एक औजार है, एक कार्ड है जो प्ले किया जा रहा है।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।